आइए अब हम चर्चा करते हैं हिमालय से निकलने वाली नदियों पर विस्तार से, जो उसके हाँ हमें अलग-अलग नदियों के जो सिस्टम देखने को मिलते हैं। तो मुख्य रूप से हिमालय से निकलने वाली जो नदियां हैं उनमें प्रमुख तीन नदियों का जो सिस्टम है या प्रणाली है वो हम देखते हैं। उसमें पहला है सिंधु नदी तंत्र, दूसरा गंगा नदी तंत्र और तीसरा है आपका ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। तो इन तीनों ही रिवर सिस्टम पर हम आ, अलग से इनकी विशेषताओं पर चर्चा करते हैं। अब हम सबसे पहले बात करते हैं सिंधु नदी अपवाह तंत्र या सिंधु रिवर ड्रेनेज सिस्टम पर। सिंधु नदी अपवाह तंत्र में सिंधु नदी जो है वो मुख्य नदी होती है और इस नदी में बहुत सारी जो है सहायक नदियां आकर मिलती हैं, छोटी बड़ी अनेक सहायक नदियां इसमें मिलती हैं। तो सबसे पहले हम ये बात कर लें कि इसके पहले ही हमने चर्चा की कि सिंधु नदी जो है वो एक पूर्ववर्ती नदी है। ये सभी हिमालय से निकलने वाली हैं, लेकिन हिमालय की उत्पत्ति से पहले से ही ये नदियां जो हैं वो प्रवाहित हो रही थी। तो सिंधु नदी एक पूर्ववर्ती नदी है। अब हम ये देख लें सिंधु नदी की उत्पत्ति कहाँ से होती है। तो तिब्बत में मानसरोवर झील है और मानसरोवर झील के निकट ही बोखरचू नाम का ग्लेशियर है। इस बोखरचू ग्लेशियर से ही सिंधु नदी की उत्पत्ति होती है। और ये पूर्ववर्ती नदी जब हमने कहा तो मैं आपको बता दूं कि इसकी उत्पत्ति से पहले, हिमालय की उत्पत्ति से पहले ये नदी जो है वो उत्तर पश्चिम की तरफ प्रवाहित होती थी। उत्पत्ति के बाद ये पश्चिम की तरफ मानसरोवर के निकट बोखरचू ग्लेशियर से इसकी उत्पत्ति होती है और इसकी उत्पत्ति के बाद ये पश्चिम की तरफ जो है प्रवाहित होती है। उत्तर पश्चिम की तरफ प्रवाहित होने के बाद ये भारत के लद्दाख राज्य के लेह जिले में दमचौक नामक जो गांव है, इस दमचौक के निकट ये भारत में प्रवेश करती है। मैं आपको बता दूं कि सिंधु नदी का जो अपवाह है वो अधिकतर हम देखेंगे कि या तो वो चीन तिब्बत में है जब उत्पत्ति उसकी होती है, उसके बाद ये भारत के सिर्फ दो ही जिले से प्रवाहित होती है, भारत के ये सिर्फ दो ही राज्य से प्रवाहित होती है और उसके बाद फिर ये इसका अधिकतर जो प्रवाह है वो पाकिस्तान में पड़ता है। तो इसके बाद हम देखेंगे कि ये दमचौक में दमचौक के निकट जो है भारत में प्रवेश करती है और यहीं पर ये लद्दाख श्रेणी को काटकर एक गहरे गार्ज का निर्माण करती है। तो सिंधु नदी जो है वो तिब्बत में मानसरोवर झील के निकट यहाँ पर एक बोखरचू नाम का ग्लेशियर है, यहाँ से इसकी उत्पत्ति होती है और ये फिर पश्चिम की तरफ प्रवाहित होती पश्चिम की तरफ प्रवाहित होती हुई भारत में जो लद्दाख राज्य है, यहाँ के लेह जिले के दमचौक गांव गांव के निकट जो है ये यहाँ पर भारत में प्रवेश करती है और यहीं पर ये लद्दाख श्रेणी को काट कर एक गहरे गार्ज का निर्माण करती है। इसके बाद हम देखेंगे कि ये लद्दाख, बलू बलूचिस्तान और गिलगित से बहती हुई चिल्लास के निकट जो है वो पाकिस्तान में प्रवेश कर जाती है। और पाकिस्तान में इसके प्रवेश करने के बाद इस सिंधु नदी तंत्र की इसकी प्रमुख पांच सहायक नदियां हैं, सतलज, झेलम, चिनाब, रावी और व्यास, जिसे इन पांच प्रमुख सहायक नदियों को पंचनद के नाम से जाना जाता है। और ये पंचनद जो है ये पाकिस्तान के मिठानकोट के निकट, मतलब सतलज नदी में ये आ, सारी नदियां एक साथ प्रवाहित होती हैं और सम्मिलित रूप में ये सभी पंचनद की जो जलधाराएं हैं वो पाकिस्तान के मिठानकोट के निकट जो है सिंधु नदी में जाकर मिल जाती हैं। अब इसके अलावा भी हम देखेंगे कि और भी आ, मतलब ये पंचनद के अलावा इस नदी की और भी सहायक नदियां हैं। दाईं ओर से मिलने वाली प्रमुख सहायक नदियों में हम देखेंगे श्योक है, काबुल है, कुर्रम है और गिलगित। ये जो है ये नदियां दाईं ओर से मिलने वाली प्रमुख सहायक हैं। और यदि हम बाईं ओर से मिलने वाली सहायक नदियों की बात करें तो देखते हैं सतलज, व्यास, रावी, चिनाब, झेलम, ये पंचनद जो हैं ये सिंधु नदी के बाएं तट से या बाएं किनारे से मिलने वाली प्रमुख सहायक नदियां हैं। अब हम बात करें इस नदी की जो कुल लंबाई है वो है 2880 किलोमीटर। सिंधु नदी का जो पूरा जल संग्रहण क्षेत्र है वो ग्यारह दशमलव छः पाँच लाख वर्ग किलोमीटर है। लेकिन ये जल संग्रहण क्षेत्र जो है इतना, ये पूरा भारत में ही नहीं है, हमने बताया ना, ये तीन देशों से होकर बहती है, चीन, भारत और पाकिस्तान। तो कुल जो ग्यारह दशमलव छः पाँच लाख वर्ग किलोमीटर जल संग्रहण क्षेत्र में से भारत में तीन दशमलव दो एक लाख वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र आता है। अब हम देखेंगे कि अभी हमने कहा कि पूरा जो तीन देशों से ये होकर प्रवाहित होता है, तो सिंधु नदी का जितना भी जल है उसे सिर्फ भारत ही जो है वो प्रयोग नहीं करेगा, उसका पूरा अधिकार जो है इस जल में पूरा अधिकार पाकिस्तान का भी है। तो इसी के तहत भारत और पाकिस्तान के बीच में सन 1960 में एक सिंधु जल समझौता हुआ और इस समझौते के अंतर्गत ये तय किया गया कि भारत जो है वह सिंधु और इस नदी तंत्र की और जितनी भी सहायक नदियां हैं उसका सिर्फ 20 परसेंट, बीस प्रतिशत जल ही जो है वो उपयोग कर सकता है।
तो इसी समझौते के तहत इस नदी तंत्र के कुल जल का सिर्फ 20% भाग ही भारत के अधिकार क्षेत्र में आता है या भारत के द्वारा उपयोग किया जाता है। और इस जल का जो उपयोग है वो हम देखेंगे कि पंजाब, हरियाणा, राजस्थान इन राज्यों में सिंचाई के लिए या जल विद्युत के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इसमें विभिन्न प्रकार के बांध बनाए गए हैं और डैम बनाकर या तो सिंचाई के लिए भी प्रयोग किया जाता है और जल विद्युत उत्पादन में भी इन नदियों के जल का जो है वो प्रयोग किया जाता है। तो ये हो गया हमारा सिंधु नदी तंत्र। सिंधु नदी तंत्र के बाद हम बात करते हैं गंगा अपवाह तंत्र या गंगा रिवर सिस्टम पर। बच्चों, आ, ये जो हमने सिंधु नदी के दाएं और बाएं मिलने वाली सहायक नदियों की बात की, तो उसमें हमने देखा कि बाईं ओर से जो ये पंचनद मिलता है, इसके अलावा भी इसकी जो प्रमुख और अन्य सहायक नदियां हैं बाईं ओर से मिलने वाली, उसमें जास्कर है, सोहन है और स्यांग, ये भी प्रमुख नदियां हैं जो बाएं तट से सिंधु नदी के मिलती हैं। और ये सब पूरा सिंधु नदी अपना और अपनी पूरी सहायक नदियों का जल लेकर दक्षिण पश्चिम की ओर बहती हुई कराची के पूर्व में जो है अरब सागर से जाकर मिल जाती है। अब इसके बाद हम चर्चा कर लेते हैं गंगा अपवाह तंत्र। बच्चों, अगर हम गंगा नदी कहते हैं तो आपको पता होना चाहिए इस गंगा नदी की शीर्ष दो ऊपर और धाराएं हैं। जब ये दोनों शीर्ष धाराएं जो हैं वो आकर देवप्रयाग में मिलती हैं तो इसे फिर गंगा के नाम से जाना जाता है। तो ये कौन सी, हमें पता है कि हिमालय भी जो है, ये गंगा भी जो है वो हिमालय से निकलने वाली नदी है और ग्लेशियर्स से ही इसकी उत्पत्ति जो है होती है। तो हम देख लेते हैं इसकी जो मुख्य धारा है, गंगा की मुख्य धारा जो उत्तराखंड के उत्तरकाशी उत्तरकाशी जिले के निकट गोमुख नाम का एक स्थान है और उस गोमुख नाम के स्थान में गंगोत्री ग्लेशियर से भागीरथी स्ट्रीम या धारा की उत्पत्ति होती है। यही गंगा की मुख्य स्ट्रीम या मुख्य धारा है और इससे मिलने वाली एक और धारा है अलकनंदा। तो गंगा जब गंगा कहलाती है, इसके पूर्व में इसकी दो स्ट्रीम आकर मिलती है देवप्रयाग में, पहली भागीरथी और दूसरी अलकनंदा, जिसमें भागीरथी जो है वो इसकी मेन स्ट्रीम है। और मैं फिर से रिपीट कर दूं, इसकी उत्पत्ति जो है वो उत्तराखंड राज्य के उत्तरकाशी जिले के गोमुख नामक स्थान पर गंगोत्री ग्लेशियर से होती है भागीरथी धारा की उत्पत्ति।
और वहीं अलकनंदा का हम देखें तो अलकनंदा की जो उत्पत्ति है वो सतोपंथ ग्लेशियर से होती है। और बच्चों, आपको पता ही होगा कि अलकनंदा के तट पर ही जो है वो आ, हमारे भारत का प्रसिद्ध या महान तीर्थ जिसे हम कहते हैं बद्रीनाथ स्थित है। और अलकनंदा से ही मिलने वाली उसकी एक और आ, अन्य सहायक नदी है, आ, एक जो छोटी स्ट्रीम उससे आकर मिलती है, उसका नाम है मंदाकिनी। और इस मंदाकिनी नदी के तट पर आ, दूसरा प्रमुख तीर्थ जिसे केदारनाथ कहते हैं वो मंदाकिनी नदी के तट पर स्थित है। और ये मंदाकिनी नदी जो है वो आकर रुद्रप्रयाग में अलकनंदा से मिल जाती है। और फिर अलकनंदा ये दोनों स्ट्रीम का जल लेकर आती है देवप्रयाग में, और देवप्रयाग में फिर भागीरथी और अलकनंदा ये दोनों आकर मिल जाती हैं। फिर आप इस आ, पिक्चर के माध्यम से बहुत अच्छी तरह से समझ पा रहे होंगे कि देवप्रयाग में जैसे ही ये भागीरथी और अलकनंदा मिलती है, उसके बाद जब ये आगे की तरफ बढ़ती है तो ये संयुक्त धारा जो है वो गंगा के नाम से जानी जाती है। ये आपसे छोटे प्रश्न के रूप में पूछा भी जा सकता है, तो आपको ये आपको ये पता होना चाहिए कि गंगा नदी जो है वो गंगा कहना कहलाने से पहले कौन सी मुख्य धारा, दो धाराओं में बटी होती है और दोनों धाराओं के नाम और उनकी उत्पत्ति स्थान और कहाँ पर ये दोनों धाराएं आकर मिलती हैं और उसके बाद फिर उस संयुक्त धारा का नाम जो है वो गंगा पड़ता है। अब हम देखेंगे कि ये गंगा नदी जो है वो पर्वतीय क्षेत्र से होती हुई बहती है। उसके बाद हरिद्वार के निकट हम देखेंगे कि ये मैदान में प्रवेश करती है और ये जैसे ही हरिद्वार में मैदान में प्रवेश करती है तो ये कौन सा क्षेत्र होगा, आपको याद होगा हमने पिछली कक्षा में जो है भारत के प्राकृतिक स्वरूप पढ़े थे, तो उसमें मैदान की स्थलाकृतियों के विषय में भी हमने पढ़ा था। तो ये एक भाबर क्षेत्र होता है जो बड़े-बड़े गोलाश में या बजरी वाला क्षेत्र होता है। फिर आप ये जैसे ही आगे बढ़ती है तो इसमें और भी इसकी अन्य महत्वपूर्ण सहायक नदियाँ आकर मिलती हैं और फिर तराई वाला क्षेत्र आता है। तो हम देख लेते हैं कि ये गंगा नदी तंत्र और सिंधु नदी तंत्र, इन दोनों के बीच में एक जल विभाजक है जिसके द्वारा ये दोनों रिवर बेसिन जो हैं वो अलग होते हैं और उस जल विभाजक या वाटर डिवाइडर का नाम है अंबाला। हाँ बच्चों, एक महत्वपूर्ण चीज़ और, ये जो वाटर डिवाइडर अंबाला की हम बात कर रहे हैं, जल विभाजक, ये हरियाणा में स्थित है और हरियाणा से लेकर यदि हम देखें गंगा जहाँ तक पूरी प्रवाहित हो रही है, जहाँ पर जाके अंत में फिर वो आ, समुद्र में मिल जाती है, जो सुंदरवन का डेल्टा है। तो अंबाला से लेकर सुंदरवन के डेल्टा तक यदि हम देखें तो ये पूरे लंबे क्षेत्र का जो ढाल है वो लगभग 300 मीटर है। लंबा रास्ता तो वो बहुत अधिक तय कर रही है, मतलब आप कहाँ उत्तर से लेकर, उत्तर में अंबाला से लेकर हम आ गए पूर्वोत्तर राज्य में, जहाँ पर सुंदरवन का डेल्टा बनाती हुई वो बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तो ये पूरे लंबे रास्ते के दौरान देखेंगे तो दूरी बहुत अधिक है, लेकिन ढाल जो है वो बहुत जेंटल स्लोप है, लगभग 300 मीटर का ढाल बनाती है। और इसी कारण हम देखेंगे कि गंगा नदी जो है जहाँ पर से प्रवाहित हो रही है अपनी सहायक नदियों के साथ, तो पूरे उत्तर का जो मैदान है वहाँ पर ये विसर्प बनाती हुई जो है चलती है। विसर्प मतलब पिछली कक्षा में ही हमने चर्चा की थी। मिएंडर्स, जब नदी जो है वो मैदानी भाग में प्रवेश करती है तो ढाल मंद होने के कारण, धीमा ढाल होने के कारण और साथ ही साथ जल का वेग भी जो है वो कम होने के कारण ये मोड़ बनाती हुई, विसर्प बनाती हुई चलती है। और यहाँ पर हम ये भी देखेंगे कि विसर्प बनाती हुई तो चलती ही है और साथ ही जब ये स्ट्रीम और अधिक, इसमें जल का वॉल्यूम और अधिक हो जाता है जब बहुत सारी इसकी अन्य सहायक नदियाँ जो हैं वो इससे मिलती हैं। ये पूरा उत्तर का जो मैदानी क्षेत्र है वो गंगा नदी के बाढ़ से एक ग्रस्त क्षेत्र, बाढ़ग्रस्त क्षेत्र जो है वो हम कह सकते हैं, क्योंकि एक तो वर्षा का जल और ऊपर से जो ग्लेशियर्स पिघलते हैं तो इन सब के कारण जो है वो यहाँ पर जल का आयतन बहुत अधिक बढ़ जाता है। और साथ ही साथ हम देखेंगे कि जो इसके लाया, इसके द्वारा जो लाए गए अवसाद हैं वो भी उस पर्वतपाद वाली स्थिति में ही लेकर आते हैं और ढाल मंद होने के कारण सामने ही जमा कर दिए जाते हैं, जिसके कारण और अधिक इस पूरे क्षेत्र को बाढ़ का सामना करना पड़ता है। तो ठीक है, यहाँ पर जो बाढ़ आती है वो तो एक आपदा का रूप है, लेकिन इसके साथ ही साथ हम देखेंगे कि जब बाढ़ की स्थिति सामान्य हो जाती है, मतलब नदियों का जो पानी का स्तर है वो बाढ़ की स्थिति जाने के बाद अपने सामान्य स्थिति में आ जाती है या अपने पूर्व वाले मार्ग से प्रवाहित होने लगती है, तो उसके द्वारा जो लाए गए अवसाद हैं वो इन नदियों के दोनों किनारों पर बिछा दिए जाते हैं। और नदी के दोनों किनारों पर बिछाए जाने से हम देखेंगे कि जो सिल्ट, मृत्तिका या गाद इस टाइप की उपजाऊ मिट्टियों का जमाव जो है वो इस पूरे क्षेत्र में हो जाता है, जिसके कारण ये पूरा जो क्षेत्र है जो गंगा और उसकी सहायक नदियों के द्वारा बनाया गया उत्तर का ये विशाल मैदान है, ये बहुत ही उपजाऊ मैदान है जो कृषि के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है।
आइए अब हम देख लेते हैं कि यमुना जो यमुनोत्री ग्लेशियर से निकलती है, ये इसकी महत्वपूर्ण सहायक नदी है और गंगा में मिलने वाली सबसे लंबी नदी हम कह सकते हैं। अब हम देखें कि गंगा में कौन-कौन सी इसकी जो सहायक नदियाँ हैं वो मिलती हैं। तो पहले हम बात कर लेते हैं इसके लेफ्ट हैंड साइड, मतलब बाएँ तट से मिलने वाली कौन-कौन सी नदियाँ हैं। बच्चों, मैं बार-बार आपको सिंधु नदी तंत्र में भी और अब गंगा नदी तंत्र में भी बता रही हूँ कि जो मुख्य नदी है उससे मिलने वाली जो सहायक नदियाँ हैं वो किस तट से मिलती हैं। तो इसमें मैं टर्म्स यूज़ कर रही हूँ बार-बार दाएँ या बाएँ तट से। तो जब आप भी पढ़ेंगे तो आपको भी आ, ऐसे ही पढ़ना है कि कोई सहायक नदी उस मुख्य नदी से कौन से किनारे से मिलती है। तो ये आपके अभी के एग्ज़ाम के पर्पज़ से ही नहीं, ये आगे भी आपके जीके के क्वेश्चन के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अब आपको क्वेश्चन में सिर्फ यही नहीं पूछा जाता कि गंगा, यमुना या ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी कौन सी है। अब इसमें ये क्वेश्चन का जो पैटर्न है वो चेंज हो गया है। अब आपसे ये पूछा जाएगा कि रामगंगा नदी या सतलज नदी सिंधु नदी के या गंगा नदी के कौन से तट से या कौन से किनारे से आकर मिलती है। या आपसे इस प्रकार से पूछा जा सकता है कि गंगा नदी में उसके बाएँ किनारे से या दाएँ किनारे से मिलने वाली सहायक नदियाँ कौन सी है। तो आपको इसी सीक्वेंस में उसको याद रखना होगा। तो अब आप ये कह रहे होंगे या दिमाग में आपके प्रश्न उठ रहा होगा कि हम दाएँ या बाएँ का निर्धारण कैसे करें, हम किसे कहेंगे कि गंगा नदी का बायां तट कौन सा है या दायां तट कौन सा है। तो गंगा नदी की जो उत्पत्ति है ये आपके हमने देखा कि उत्तराखंड जिले में हुई है और उत्तराखंड जिले से होती हुई ये पूर्व की तरफ प्रवाहित होती है, ईस्टर्न फ्लोइंग है। तो यदि आप इसी दिशा में, जिस दिशा की ओर आगे बढ़ रही है ये नदी, उसी दिशा की तरफ आप मुंह करके खड़े हो जाते हैं तो जो आपके, जो आपका डायरेक्शन है, मतलब जो आपका लेफ्ट हैंड साइड है या जो आपका राइट हैंड साइड है, वही इस गंगा नदी का भी होगा। तो आप इसी वे में समझ लीजिए कि ये गंगा नदी है और मैं भी आपके गंगा नदी के पैरेलल ही खड़ी हुई हूँ, ऐसा समझ के चलिए। और गंगा नदी जो है ये उत्तराखंड जिले से उत्पत्ति होती है और ये आगे बढ़ रही है ईस्ट की तरफ, पूर्व की तरफ प्रवाहित हो रही है और मेरा मुंह भी पूर्व की तरफ है, ऐसा समझिए। तो मेरा राइट हैंड साइड और मेरा लेफ्ट हैंड साइड, तो ठीक इसी प्रकार हम देखेंगे कि गंगा नदी का जो लेफ्ट हैंड साइड या उसके बाएं तट से मिलने वाली सहायक नदियां, तो आप देख रहे होंगे ये पूरी जो उसके बाएं तट से मिलती हैं जो सहायक नदियां, उनकी उत्पत्ति भी हिमालय का ग्लेशियर ही है। सभी की उत्पत्ति हिमालय से होती है और हिमालय में ग्लेशियर से इसकी उत्पत्ति होती है।
तो यहाँ पर पहले देखिए, सबसे पूर्व की तरफ हम आ जाएं तो रामगंगा है, फिर गोमती है, घाघरा, गंडक, कोसी और महानंदा। ये जो हैं ये प्रमुख नदियां हैं जो इसके बाएं तट से मिलती हैं। अब जब हम दाएं तट से मिलने वाली सहायक नदियों की बात करें तो हम देखते हैं पहले यमुना है, टोंस है, सोन। अब इसमें भी हम देखेंगे कि यमुना नदी जो है ये अपने साथ चंबल, बेतवा, केन, ये यमुना नदी की सहायक नदियां हैं। तो इन सभी नदियों का जल लेकर ये गंगा नदी में प्रयागराज के निकट जो है, प्रयागराज में इसका संगम होता है गंगा नदी से। अब ये जो आपकी चंबल, बेतवा या केन जो यमुना नदी की सहायक है, हम ये देखेंगे कि इन नदियों का उद्गम प्रायद्वीपीय पठार से होता है। और हमने यमुना के साथ, मतलब जो उसके दाएं तट से मिलने वाली नदी है उसमें सिर्फ यमुना ही है जो ग्लेशियर से जिसकी उत्पत्ति होती है, और बाकी जो उसके बाएं तट से मिलने वाली नदियां हैं, जो हमने भी बात की कि रामगंगा, गंडक, कोसी, महानंदा, ये सभी जो हैं वो उसके बाएं तट से मिलने वाली नदियां हैं। और हमने देखा कि इन सभी की उत्पत्ति जो है वो ग्लेशियर से होती है। तो चाहे वो वर्षा ऋतु का समय हो, वर्षा ऋतु में वर्षा का जल साथ ही ग्लेशियर्स का जल, तो इसमें पानी की जो है वो बहुत अधिक, बहुत अधिक मात्रा हो जाती है और इसी कारण से यहाँ पर बाढ़ का सामना जो है वो इस क्षेत्र को करना पड़ता है। अब हम देखेंगे कि जैसे ही फिर मैदानी, पूरे मैदानी क्षेत्र से आगे बढ़ती है नदी, बहुत सारे मिएंडर्स बनाती हुई, मोड़ बनाती हुई, प्राकृतिक तटबंध या हम कहें बाढ़ के मैदान बनाती हुई, जैसे ही ये आगे बढ़ती है तो बड़ी मात्रा में तो हमने देख ही लिया कि जल आ, आ, एक वृहद, हम कहें वृहद पैमाने पर ये उपजाऊ मैदान का यहाँ पर निर्माण करती है। और साथ ही हम देखेंगे कि इसके बाद जैसे ही ये गंगा नदी जो है वो पश्चिम बंगाल में प्रवेश करती है, तो पश्चिम बंगाल में प्रवेश करने के बाद ये दो भागों में या दो शाखाओं में बढ़ जाती है, जिसे हम डिस्ट्रीब्यूटरी कहते हैं। डिस्ट्रीब्यूटरी मतलब डिस्ट्रीब्यूट होना, बट जाना। तो ठीक वैसे ही गंगा की ये जो मुख्य धारा है वो दो शाखाओं, अलग-अलग शाखाओं में बढ़ जाती है, आ, इस, आ, जिसे हम हिंदी में वितरिका कहते हैं और इंग्लिश में इसी को डिस्ट्रीब्यूटरी कहा जाता है। तो ये हो गई जब अंतिम समय में नदी की धारा, एक नदी की धारा बट जाती है और जो सहायक नदियाँ, छोटी-छोटी, छोटी या बड़ी सहायक नदियाँ जो उससे आकर मुख्य नदी में मिलती हैं, उसे हम ट्रिब्यूटरीज कहते हैं या सहायक नदियाँ कहते हैं।
तो जब हम ऊपर की तरफ हमने देखा, ये सारी इसकी ट्रिब्यूटरीज हो गई, चाहे हम रामगंगा की बात करें, गंडक, कोसी या फिर यमुना नदी की बात करें, ये सब उसकी ट्रिब्यूटरीज हो गई जो उसकी सहायक हैं और आकर गंगा की मेन स्ट्रीम में मिल रही हैं। लेकिन जब गंगा की मेन स्ट्रीम ही जो है वो दो शाखाओं में बढ़ जा रही है तो इसे हम डिस्ट्रीब्यूटरी या वितरिका कहते हैं। तो जैसे ही ये पश्चिम बंगाल में प्रवेश करती है तो ये दो हिस्सों में बढ़ जाती है और इसकी एक जो धारा है जो इसकी मेन स्ट्रीम होती है वो भागीरथी है और दूसरी जो है वो हुगली। और इस हुगली नदी से ही जो दामोदर नदी है वो छोटा नागपुर पठार में आकर हुगली नदी से मिल जाती है। अब हम देखेंगे कि जो मेन स्ट्रीम भागीरथी थी ये पश्चिम बंगाल के फरक्का से, पश्चिम बंगाल का जो फरक्का है, फरक्का नाम का जो स्थान है, ये इसका हम कह सकते हैं कि भारत का अंतिम पड़ाव है या अंतिम सीमा है, ये जो स्थान है। इसके बाद फरक्का के बाद ये गंगा नदी जो है वो बांग्लादेश में प्रवेश कर जाती है। और जैसे ही ये बांग्लादेश में प्रवेश करती है तो भाई बांग्लादेश के लोग इस नदी को अलग नाम से पुकारते हैं और वो इसे पद्मा कहते हैं। तो बांग्लादेश में गंगा नदी जो है वो पद्मा के नाम से जानी जाती है। फिर आ, हम देखेंगे कि बांग्लादेश में आ, पद्मा से ब्रह्मपुत्र नदी मिल जाती है और जैसे ही ये ब्रह्मपुत्र नदी ब्रह्मपुत्र नदी को वहाँ पर जमुना के नाम से जाना जाता है। कहाँ पर? बांग्लादेश में। तो जैसे ही ये जमुना और हमारी गंगा पद्मा मिलती है, ये दोनों मिलकर एक मेन और स्ट्रीम का निर्माण करती है, मतलब एक संयुक्त धारा के रूप में बहती है और ये संयुक्त धारा वहाँ पर मेघना के नाम से जानी जाती है। फिर आ, हम देखेंगे कि ये गंगा और ब्रह्मपुत्र जो नदी है ये दोनों मिलकर विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा बनाती हैं। और आपको पता होगा ये विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? सुंदरवन का डेल्टा। मतलब बंगाल की खाड़ी में गिरने से पहले ये नदी डेल्टा का निर्माण करती है जिसका नाम है सुंदरवन का डेल्टा। और सुंदरवन क्यों कहा जाता है भाई? ये आपको पता होगा, यहाँ पर जो मैंग्रोव वनस्पतियां हैं, मतलब सुंदरी नाम के जो वृक्ष हैं, इन वृक्षों की अधिकता के कारण ही इसका नाम जो है वो सुंदरवन का डेल्टा पड़ा है। और ये पूरा डेल्टाई क्षेत्र जो है ये सुंदरी वृक्षों से बहुत ज़्यादा घना वन आच्छादित क्षेत्र है। फिर जो डेल्टा है इसका विस्तार हम देखेंगे कि हुगली और मेघना नदी जो है इनके बीच वाले पूरे क्षेत्र में ये विस्तृत रूप से फैला हुआ है।
बच्चों, जब हम ये सुंदरवन के डेल्टा की चर्चा कर रहे हैं तो इसमें एक महत्वपूर्ण बात आपको और पता होनी चाहिए कि इस डेल्टाई क्षेत्र में ही जो रॉयल बंगाल टाइगर है, ये शेर आपको देखने को मिलता है। और इस सुंदरवन के डेल्टा को ही रॉयल बंगाल टाइगर का घर भी कहा जाता है। गंगा नदी की जो कुल लंबाई है वो 2500 किलोमीटर है और यदि हम भारत में देखें तो इसकी सर्वाधिक लंबाई हमको उत्तर प्रदेश में देखने को मिलती है। जो इससे मिलने वाली सहायक नदियों की हमने, हम बात कर रहे थे और अभी हमने देखा था थोड़ी देर पहले कि ये डिस्ट्रीब्यूटरी में जो बटी हुई थी, जिसमें से एक जो इसकी डिस्ट्रीब्यूटरी थी वो हुगली नदी थी। तो हुगली नदी जो है वो आपको पता होना चाहिए कि विश्व की सबसे अधिक विश्वासघाती नदी के नाम से जाना जाता है हुगली को। और हमें मालूम है कि हुगली नदी के तट पर ही कोलकाता बंदरगाह स्थित है। अब इसे हम विश्वासघाती नदी क्यों कह रहे हैं? क्योंकि इसका जो मार्ग है, हम देख रहे हैं ना कि ये हुगली नदी में आकर छोटा नागपुर पठार के आसपास जो है वो दामोदर नदी मिल जाती है और दामोदर नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। तो हम क्यों शोक या विश्वासघाती हाँ, इस टाइप के टर्म्स का यूज़ कर रहे हैं? मैंने पहले भी बताया था कि जो जितनी भी हिमालय से निकले निकलने वाली नदियां हैं ये पर्वतीय क्षेत्र से नीचे उतरती हैं और जैसे ही ये पर्वतीय क्षेत्र से नीचे उतरती हैं तो अपने साथ बृहद मात्रा में एक बड़े पैमाने पर जो अवसाद अपने साथ लेकर आती हैं। और इन अवसादों के साथ क्योंकि वो पर्वतीय क्षेत्र को काटती हुई आती हैं तो पर्वतीय क्षेत्र को काट कर जितने भी अवसाद ये साथ लेकर आती हैं तो वो अपने रास्ते में जमा कर देती हैं, जिसके कारण यहाँ से निकलने वाली जो नदियाँ हैं वो अपना मार्ग परिवर्तित करने के लिए भी प्रसिद्ध हैं। पहले बाढ़ बाढ़ जो है वो अधिक मात्रा में आने का भी कारण यही है क्योंकि नदी के मार्ग में बहुत ज़्यादा अवसादों का जमा हो जाता है। अब इसी के साथ एक और महत्वपूर्ण बात, जो इसकी सहायक नदी है सोन नदी। सोन नदी में आ, हमें मालूम होना चाहिए कि सोने के कण मिलते हैं, सोने के कण पाए जाते हैं, इसीलिए हम सोन नदी या स्वर्ण नदी के नाम से भी इसे जानते हैं। अब इसमें एक और महत्वपूर्ण बात, जैसे हमने सिंधु नदी के संदर्भ में समझा था आ, कि सिंधु नदी के जल का उपयोग करने के लिए आ, भारत और पाकिस्तान के बीच सिंधु जल समझौता हुआ है। अब जो गंगा नदी तंत्र की हम बात कर रहे हैं तो हम देखेंगे कि गंगा नदी तंत्र के संबंध में आपको एक महत्वपूर्ण बात को जानना है। इसमें शासन के द्वारा एक परियोजना या प्रोजेक्ट चलाई जा रही है जिसे नमामि गंगे परियोजना कहा जाता है और ये इसके संरक्षण और सुरक्षा के लिए गंगा नदी के चलाया जा रहा है। आइए अब देखते हैं कि ये नमामि गंगे परियोजना क्या है।
बच्चों, अभी हमने देखा कि गंगा नदी अपवाह तंत्र के विषय पर चर्चा की। अब हम बात करते हैं गंगा नदी चूँकि भारत की एक मुख्य नदी है या भारत की ही जीवनदायिनी नदी हम इसे कहते हैं, तो अभी वर्तमान में सबसे प्रदूषित नदी की बात करें तो गंगा नदी ही सर्वाधिक प्रदूषित हो गई है। और इस समस्या पर विचार करते हुए शासन के द्वारा नमामि गंगे परियोजना जो है वो लाई गई है। अब देखते हैं नमामि गंगे परियोजना क्या है। नमामि गंगे परियोजना सरकार ने गंगा नदी के प्रदूषण को समाप्त करने और गंगा नदी को पुनर्जीवित करने के लिए नमामि गंगे नामक एक गंगा संरक्षण मिशन का आ, मिशन को शुरू किया है। गंगा नदी गोमुख से लेकर हरिद्वार तक के सफ़र के दौरान लगभग 405 किलोमीटर का सफ़र तय करती है। इसके किनारे पर अनेक बड़े शहर और गांव जो है वो स्थित हैं, जो अपना कूड़ा करकट और इस रास्ते पर जितने भी उद्योग स्थापित हैं, ये सभी करोड़ों लीटर सीवरेज जो है वो गंगा नदी में, गंगा नदी के जल में मिश्रित कर दिया जाता है। तो इन सबसे छुटकारा पाने के लिए या गंगा नदी के इस जल को प्रदूषित होने से बचाने के लिए इस परियोजना को शुरू किया गया है।